हेलो दोस्तों मैं विकास कुमार आपका स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो के साथ ये बहुत ही अमेजिंग वीडियो होने वाला है ये नीज फाइंडिंग सीरीज का तीसरा वीडियो है और ये इसलिए अमेजिंग होने वाला है कि पिछले दो वीडियो में मैंने पेट तूल का यूज करके ये नीज फाइंड करूंगा जिससे कि आप आसानी से 30 से 40,000 रुपया पर मंथ कम आ सकते हैं और ये वीडियो और अमेजिंग इसली होगा कि मैं इसमें एक फूल रोड मैप बताऊंगा कि नीज तो फाइंड हो गया आपको कीवर्ड भी मैं सेयर करूंग उसके बाद बताऊंगा कि आपको इस पर काम प्रोपर्ली कैसे करना है और कैसे ये रेंक होगा और कैसे इनकम होगा ये नीज स्रीज वाले जो वीडियो जहें आपको यूटूब पर कहीं नहीं मिलेंगे जैसे कि टोमेटो पर आया था उसके बाद बनाना ट्री पर आया थ तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए मेरा मेर मोटीव यहीं है ऐसे सिरीज सुरू करने का कि आपको इजली कहीं से भी ब्लॉग के टॉपिक्स मिल जा जिस पर आप आसानी से ब्लॉग बना सके उनको आसानी से कर सके और पैसे कमा सके तो आज का जो आइडिया है घाएस से लेकर सब करना वहाondere है तो दिया तो हमारा है घाएस माल लिते हैं तो इसके इंपोर्टन परसे के बारे मैं जान लेते हैं क्योंकि वो हमें जानना जरूरी है तभी हम आगे keyword research और इस पर niche finding करेंगे तो सबसे पहला वो जो gas का type होता है LPG और CNG होते हैं तो हम LPG ही जाएंगे क्योंकि घरों में LPG यूज होता है और जो घरों के gas cylinder यूज होते हैं उनके companies जो majorly कौन-कौन से है जाना बनाते है ठीक है लेकिन gas के प्रोफल क्या करते हैं उसको हम बूक करते हैं हमारे पास delivery आता है या फिर अगर नहीं है तो हम नए connection लेते हैं और उसमें gas में क्या क्या होता है regulators होता है pipe होता है gas store होता है तो मैं इसलिए बता रहा हूं कि यह हमें दिमाग में रहा है यह keywords हम search करकर करके इसके बारे में हम जान सकते हैं इसको अपने blog में cover कर सकते हैं तो जो मैं पिछले niche series वाले वीडियो है उसमें formula यह बताया था कि हम keyword डाल डाल कर देखेंगे है कि EMD और PMD rank कर रहा है कि नहीं इससे यह होता है कि पहले ही हमें पता चल जाता है कि यह बंदा यह कुछ blogger इसमें काम कर रहा है तो हम भी कर सकते हैं ठीक है उसके बाद backlink profile root domain, number of article और site के age देखने हैं लेकिन problem तब आता है कि बहुत ऐसे keyword होते हैं जिस पर कोई blogger ने ध्यान ही नहीं दिया होता है मेरा main वहीं target है मेरा main वहीं मकसद है कि ऐसे niche लेके आओ जिस पर competition कम हो और कोई काम ही नहीं कर रहा हो ठीक है तो उस case में तो ना आपको EMD मिलेगा ना आपको PMD मिलेगा तो क्या होगा उसके similar कुछ site मिलेंगे ठीक है उसके similar कुछ site देखना है जिसका competition कम हो जिसका age कम हो एक से दो साल हो या फिर forum ranking कर रहा हो like quora वगर quality कम हो तो यह चीजे हम ध्यान देंगे तो यह हम कैसे find करेंगे के step by step tutorial चलते हैं ठीक है जिस में मैं बिना किसी पे टूल का यूज करके आपको बताऊंगा keyword भी बताऊंगा उसके बाद roadmap पे भी बात करेंगे तो चलिए step by step tutorial देख लेते हैं इस तरफ का जो tool है ना free keyword generator उसक है और indian gas तो यह हमारा target कहां पर है indian gas हम कहां यूज करते हैं अपने country में यूज करते हैं और हमारा country क्या है india तो सबसे पहले हम यहां पर india select कर लेंगे तो target set हो गया उसके बाद main हमारा keyword जो एक है seed keyword वो डाल लेते indian gas ऐसे डालोगे उसके बाद find करो ठीक है तो find करोगे ना तो इसके related keywords आ जाएंगे देखो indian gas booking number indian gas booking agency यह सब सारे booking online booking phone number तो अब देखो हमारे पास keyword के लिश्ट आ गया ठीक है और इसके बेस पर कैसे हम इस पर काम कर सकते हैं नया formula क्या बताया था कि इसके similar कोई छोटी साइट हो तो उसके लिए देखो हम क्या use करेंगे हम डिये यूज करेंगे डिये क्या होता है मोजबार का होता है तो या तो आप तो या तो आप गूगल गूगल एक्स्टेंशन में मोजबार डाउन्लोड कर लो या फिर keyword everywhere एड कर लो जो आपको गूगल एक्स्टेंशन ख्रोम एक्स्टेंशन है वह आपको मिल जाएगा चलिए अब हम keyword research करते हैं उसके लिए गूगल में चलते हैं ठीक है अब देखो इसमें से कोई एक नमबर उठा लो ठीक है लेट सपोज यह थोड़ा कस्टमर केर वालो नमबर में उठा लेता हूं और इसको मैं क्या करूंगा गूगल में सर्च करता हूं ठीक है अब देखो सबसे पहले तो यह ऑफिसियल साइट बैंक बजार भी आ रहा है लेकिन हमें क्या देखना है जो कम ओथुरीटी वाले सीम लर साइट जैसे क्या है यह नाम है कश्टमर के और वगएर हो फोन नमबर हो डोमें में वह ऐसे देखें तो एक यह दे आ रहा है इन्डियन कस्टमर के जिसका ओथुरीटी दो कितना है टू है ठीक है तो अगर 20 क्या सपास है ना तो हम देखें कि हाँ यह है हम इसपे काम कर सकते हैं तो दूसरा किवर्ड वह देखते हैं डाल ला लगए ठीक है जैंडियान गैस बुकिंग नंबर इस पर देखते हैं कि और कोई साइट रहें रहें कि नहीं देखो यह ओफीसियल साइट है तो क्यों काम करने नहीं आपके पास और बहुत कीवर्ट इसमें मिलेंगे जो कि आपको रेंग होगा अगर ऐसे रहता है तो ये बड़ी साइट है क्यों उसकि ने तो ज्यादा कोर पर आता है धिकांद यह एक छोटी साइट है आईटी सेंट्रल करके है 28 के आसपास है यह देखो यह भी एक साइट है जिस पर 41 है लेकिन यह तोरह पर ज्यादा है देखो यह कस्टमर के अनुवाला फिर आगे 23 के आसपास तो ऐसे अगर टॉप 10 में आपको 20 से लेके नीचे 20-25 के आसपास मिले तो उ इस पर यह हो गया ना कि हम इस गैस पर तो काम कर सकते हैं लेकिन हमारा ऑपरचुनिटी यह है ना कि गैस इंडेन गैस या किसी एलपीजी गैस पर कोई साइट ही नहीं बना है तो अगर हम एक साइट बनाते हैं और उस पर पचास से हंड़ेट आर्टिकल कवर करते हैं तो एक authority बन जाता है topical relevancy बनता है कि एक ही topic पर पर साइट है तो ऐसे अगर काम करोगे न तो आपके chances बहुत जादा है कि इन साइटों को आप बीट कर सको क्योंकि Google समझेगा कि इस बंदे के बास इसी नीस में इसी topic पर expertise है ठीक है अब देखो और keyword find करने के लिए आपको क्या करन करना है यहां पर space देखना start डाल दो ऐसे ऐसे और भी keywords आ जाएंगे ठीक है नंबर मी स्कॉल डाल दो इस पर देखो ऐसे देखती जाओगे न तो और भी site आपको मिलती जाएंगी तो ऐसे ही आपको keyword research करना है ठीक है उसके बाद और keyword find करने के लिए ABCD वाले method यूज करो तो ऐसे आए ना forum आया या कुछ एक दो position के बाद YouTube वीडियो जो एकर आए तो इस पर थोड़ा सा easy रहता है ranking ठीक है तो आप ऐसे post पर काम कर सकते हो जैसे देखो यह भी इसका mode authority कम है यह वाले होगे बी पर बी करके search करो तो booking WhatsApp नंबर भी है miss call है तो यह सब करके आप cover देखो कौन rank कर रहा है देख रहा हो तो ऐसा नहीं है कि आप rank नहीं कर सकते हैं आप भी rank कर सकते हैं तो ऐसे आपको और keyword find करने के लिए B हो गया उसके बाद C यहाँ type करो ठीक है तो आप देखो cylinder connection आ गया gas connection आ गया ऐसे करते जाना है C हो गया उसके बाद D कर सकते हो distributor number अब आप इस पर काम कर सकते हो और इस पर आप अच्छा खासा ranking भी ला सकते हो ट्राफिक भी ला सकते हो तो ऐसे डी के बाद आपको और करना है यी कर लेना है तो ऐसे और सारे आपको keyword मिल जाएगा ठीक है उसके बाद अगर आपको question related करना है तो वाट टाइप करो ठीक है वाट आपके chances हैं अगर आप ऐसे keyword पर काम करोगे ना तो आपकी ranking possible है और आप अच्छे से इस पर काम कर सकते हो में बात है आपको सीखने को बहुत चीज़ मिलेगा आप भेड चाल में नहीं चलोगे जो सब करते हैं वो आप नहीं कर रहे हो देख रहे हो देखो फिर ये forum rank कर रह देख रहे हो तो ऐसे करके आप काम कर सकते हो देखो यहां पर images वाले site भी rank कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आप rank नहीं करोगे आप rank करोगे देख रहे हो यह भी rank कर रहा है आप rank करोगे अगर आप एक topic के ऊपर एकदम proper expertise हो करोगे ना 100 article डाल दोगे तो Google के नजर में आपक experience हो जाएगा Google आपको consider करेगा कि हाँ आप इस नीच में export हो तब जब इस पर कुछी ने प्रोपर साइट ही नहीं बनाया है तो मेरे तरफ से यह नीच ओके है इस पर काम किया जा सकता है ठीक है तो यह जितने भी keywords है ना आपको एक seat में add कर लेना है जैसे यहां पर मैंने सा आपको मिले ना तो आप अपने seat में यहां add कर सकते हो और इस जो seat का link आपको नीचे description में मिल जाएगा वहां से आप यह download कर सकते हो या देख सकते हो भ्यूज कर सकते हो ठीक है तो यहां तक तो हमारा क्या होगा keyword research कैसे करना है free method से वह मिल गया अब हम इस पर काम कैसे मैंने दे दिया आपको keyword find करना भी बता दिया ABCD वाले method से सारे यूज करके find कर सकते हो what where से यूज कर सकते हो और भी keyword आप फिरी method से यूज कर सकते हो उसके बात देखो आपको क्या करना है domain selection यहां पर बहुत important हो गया आपको एक gas की base space site बनाना है ठीक है लेकिन यह हम target कहां क कर रहे हैं तो आपको आख बंद करके dot in domain ही लेना है दूसरा में नहीं जाना है dot in बहुत जल्दी और फास्ट रेंग करेंगा dot com या किसी के अपयक्चा है इंडिया में मैं बार बार हर वीडियो में यह बोलना हूं कि अगर इंडिया में आपको काम करना है तो dot in domain के साथ ज इस ट्रेड मार्क डोमेन है और आपको कभी उदर से ट्रेड मार्क की आ सकती है जिसे की आपका सारा मेहनत बेकार जा सकता है तो आपको लपी जी या गैस के राउंड ही कोई domain लेके dot in में बुक कर लेना है तो यह इससे Google के नजर में संदेश भी चला जाए है कि आप गैस म नहीं काम कर रहा हो और यह ब्रांडेवल डूमें नेम भी बन जाएगा ठीक है तीसरा जो पॉइंट है न वह आपको साइट सेट अप करना है उसके लिए आपको होस्टिंग की जरौत होगे तो आप ब्लू होस्ट या होस्टिंगर कोई भी ले सकते हो जिसका लिंक मैंने डि पिलिग्राम ग्रूप में आड़ कर दूँगा जहां पे आप मेरे से इस नीच या किसी भी नीच के बारे में डारेक्टली है या सपोर्ट जहां भी लगे ले सकते हैं वहां पे आपको मैं एग घंटे या दो घंटे के अंदर रिपलाई और प्रोपर गाइड कर देता हू उसके अलावा free themes और plugin भी मिल जाएंगे तो link description में है वहां से जाके आप buy करो और इसका यह कि यह फायदा होगा ना कि यह दोनों के जो भी plans है उसमें आपको free domain.in domain भी मिल जाएगा तो अगला जो इसमें क्या करना है कि जैसे कि आपने domain खरीद लिया hosting खरीद लिया या already है तो आपने setup कर लिया उसके बाद आपको important pages जो मैंने free blogging series में बताया था कि कौन-कौन से important pages है वो उसका भी link में description में उस वीडियो का डाल दे रहा हूं उसको follow करके आप यह सब चीजे बना लेना social profile बनाना most important है आपको Pinterest Twitter YouTube पे अगर possible हो तो यह profile बना लो और आप अपने site को यह सब चीज करने के बाद search console में add कर दो ठीक है उसके बाद चौथा जो topic है वो है कि आपको content करना है तो सबसे पहले आप target set करो 15 article मेरे को करना है तो अब बहुत लोग यह question पूछते है कि कितने दिनों में एक article करना चाहिए देखो जितना जल्दी article करोगे वो आपके लिए beneficial है लेकिन बहुत लोग ज्यादा article जल्दी जल्दी नहीं कर पाते हैं तो at least यह target रखो ना कि एक week मतलब साथ दिन के अंदर आप दो article करो अगर ज्यादा ही beginners हो आपको English लिखने नहीं आ रहा है तो आप week में एक post at least जरूर करो और target रखो कि मेरा पहला target है वो 15 content लिखना का है तो यह कहां से करोगे आप keyword जो मैंने seat डाल दिया है उसमें से keyword चुन-चुन के उस पे post लिखना शुरू करो जैसे कि booking नंबर हो गया customer care नंबर हो गया how to book गैस हो गया WhatsApp नंबर यह सब एक एक post कर दो ठीक है तो ऐसे करके आप 15 post का target रखो उसके बाद 15 post के target रहने के बाद जब यह 15 post हो जाए तो आप indexing check करो कि कितने post मेरे index हो गया यह नहीं कि एक ही post डाला वो चेक करो और index नहीं हो रहा तो आप move बना लो नहीं आख बंद करके पहले 15 post करो उसके बाद indexing वेगरा चेक करो उसके बाद सर्च कंसोल में देखो कि कुछ मुझे impressions आ रहे हैं कि नही आप मैं rank कर रहा हूं मैं आपको guarantee दे सकता हूं कि 15 post आप डालोगे ना तो इसमें से 10 तो post index हो ही जाएंगे उसके बाद आपके impression आने लगेंगे यह मेरा दावा है उसके बाद backlink और adsense देखो adsense कब apply करना है अगला target 30 content रखो 30 content जब हो जाए ना तब आपको adsense apply करना है ठीक आने लगे तो आप backlink बनाना शुरू कर दो तो बहुत लोग पुछेंगा भया कौन से backlink बनाना है किस टाइप के back links बनाना है कैसे बनाना है तो इस पे तुरंत मेरा आगला वीडियो कल आने वाला है foundation backlink के उपर कि वो कैसे बनाना है कब बनाते हैं तो इसके उपर आएगा तो 15 आर्टिकल के बाद मैं हमेशा बोलता हूं कि एक महिने या दो महिने के बाद आप foundation backlink बनाना शुरू कर दो तो कौन कौन से वो backlink होते हैं कहां कहां बनाना होता है कैसे बनाना होता है इस पूरा वीडियो में कल लेके आने वाला हूं उसके लिए इस वीडियो पर like और 20 टॉप 30 में तो आपको already confidence आने लाएगा उसके बाद और सारे backlinks और content बनाके आप इस site को easily rank कर सकते हो और eventually जब 6 महिने के बाद देखोगा न तो आपको 10,000 at least income होगा ही होगा ठीक है उसके बाद धीरे धीरे आप 20,000, 30,000, 35,000 तक इस नीच में जा सकते हैं जो की काफी अच सुरू कर रहा है side business के तौर पर या student है या घर पर है या अलग से काम करना चाहते हैं तो side hustle के तौर पर उसके बाद आज का यह वीडियो यहीं पर हो जाता है मेरा काम लेकिन आपको मैं एक homework और idea दे देता हूं जैसे कि हमने LPG पर काम किया आप CNG पर भी niche find कर सकते हो जैसे ह तो और अभी अच्छा होगा जिसमें 50-60,000 भी income कर सकते हैं तो आपको और दिमाग खुलेगा कि हां homework और idea वाला कैसे मुझे करना है तो आज के वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कुछ भी problem होगा तो नीचे आप comment कर सकते हो मेरे को लग रहा है कि थोड़ा सा keyword वाले पर मैंने ज्यादा focus नहीं किया तो अगर आपको keyword research पर वीडियो चाहिए तो नीचे comment करके बताओ free method से मैं वह भी पुरा cover करूंगा यह वीडियो लंबा हो रहा था तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कम किया तो थैंक यू सो मच प्लेस सब्सक्राइब कर देना भाई थैंक यू